नमस्कार दोस्तो एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल तांतरिक बिध्या समाधान और पूजा बिधी पर दोस्तो आज मैं आपको मंगल ग्रह के मंत्र के बारे में कुछ बाते बताऊंगा कि दोस्तो इस मंत्र को यदि आप अपने देनिक जीवन में इस्तमाल करेंगे या इसका जाप करेंगे तो आपको क्या प्रभाव पढ़ेगा और दोस्तो इससे आपको क्या लाब मिलेगा लेकिन उससे पहले दोस्तो यदि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और हमारी वीडियो को लाइक अवश्य करें दोस्तो मंगल को भूमी पुत्र भी कहा जाता है नव ग्रहों में सबसे प्राकर्मी और शोरे का परतीक मंगल ग्रही होते हैं और दोस्तो भूमी से जुड़े हुए सारे कार्यों में मंगल ग्रह का विसेश योगदान होता है दोस्तो यदि वेक्ति सहज मन से अपने जीवन में मंगल मंतर का जाप करे तो उसके जीवन में कभी भी मंगल ग्रह का प्रकोप नहीं होता है यानि दोस्तो जो वेक्ति के जीवन में मंगल का प्रकोप हो या मंगल ग्रह का प्रकोप हो और दोस्तो यदि वह सहज मंद से या अच्छे मंद से या अपने अच्छे विचार से मंगल मंतर का जाप करे तो दोस्तो उसके जीवन में जितनी भी समस्या होती हैं वह हमेशा के लिए दूर हो जाती है मित्रो यदि वेक्ती मांगलिक है और यदि वह प्रती दिन इस मंत्र का जाप करे तो उसके जीवन में जितनी भी वादाएं हैं वह हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी यानि वह कभी भी उसके नजडीक नहीं आएंगी दोस्तो इस मंतर का जाप आप किसी भी मंगलवार से हनमान मंदर या किसी एकांट स्थान पर कर सकते हैं दोस्तों इस मंत्र का जाप करने के लिए सबसे पहले आप स्वच्छ होकर बताई हुए स्थान पर 108 दाने वाली रुद्राक्ष की माला ले करके चले जाएं अब दोस्तों वहां पहुंचने के बाद में अपना मुख पूर्व दिसा की तरफ करके या हनवान जी के सामने करके नीचे जमीन पर बैठ जाएं यानि दोस्तों आप मंदिर में जाएं तो हनवान जी की मूर्ती के सामने ही मुख करके बैठें अब मित्रों हमारे द्वारा बताए गए मंत्र को रुद्राक्ष की माला से लगातार 11 माला जाप करें दोस्तो यह प्रकिरिया आपको लगातार 21 दिन करना है दोस्तो जैसे ही 21,000 मंत्र जाप पूरा होगा आपके जीवन में मंगल ग्रह का प्रकोप अवश्य कम हो जाएगा मंत्र दोस्तो मंत्र निमने प्रकार है इसे आप आसानी से याद कर सकते हैं कोई बहुत बड़ा मंत्र नहीं है ओम क्राम क्रीम क्रोम से भुमाय नमा ओम क्राम क्रीम क्रोम से भुमाय नमा ओम क्राम क्रीम क्रोम से भुमाय नमा और दोस्तो यदि हमारी वीडियो से सम्मंदित या मुझसे सम्मंदित आपको कोई भी सवाल पूछना है तो मित्रों नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ रकते हैं नमस्कार